जो देश के लिए मेडल लाते हैं उनका सम्मान नहीं होता, और एक मंत्री तुम्हारा है तो तुम उसके लिए कुछ बोलने के लिए तैयार नहीं, उसको जेल नहीं भेजते हो, उसके पद से उसको नहीं हटाते हो। अगर वो तुम पे इल्ज़ाम लगा रहे तो तुम क्यों नहीं आकर के खंडन करते हो उनकी बात का? तुम क्यों नहीं मीडिया से देश की बात करते? आप क्यों नहीं बैठ करके सतपाल मलिक जी का खंडन करते अगर वो गलत हैं? क्योंकि ये खंडन कर ही नहीं सकते, ये उनको छेड़ ही नहीं सकते। इनके नेता हैं, उन पर सभी में बलात्कार के मुकदमे चल रहे हैं, विधायक विधायक एमपी एमपी पे लिस्ट आप निकालोगे खूब बड़ी निकलेगी, इसलिए वो कानून भी पारित ये नहीं कर रहे हैं। टिकट पर चुनाव नहीं लड़ेंगे तो कौन लड़ेगा? मतलब आंदोलन के लोग सिर्फ डंडे खाने के लिए और मुकदमे लेकर जेल जाने के लिए।
तो ये है धाकड़ गर्ल POONAM PANDIT, जो अपने बयानों को लेकर अक्सर सुर्खियों में रहती हैं, हर मुद्दे पर बेबाक से राय रखती हैं। आइए बात करते हैं पूनम से। पूनम जी, देखिए, जंतर मंतर पर पहलवानों का धरना चल रहा है, अभी तक इंसाफ नहीं मिला है।
हम्म।
क्या लगता है आप जा रही हैं वहाँ पर?
जी, अभी मुझे पता चला, जैसे कि उन्होंने पिछली बार जब धरना किया था तो उनका कोई प्रोटोकॉल था, और अब की बार मुझे पता चला है कि वो लोग जो है सबसे ब-, सबको बुला रहे हैं, सबसे बातचीत कर रहे हैं, सबका साथ चाहते हैं, चाहे वो खाप पंचायत हो, चाहे वो विपक्ष हो, चाहे वो, वैसे भी मैं एक, अ, स्पोर्ट्स परिवार से ही आती हूँ, तो बिल्कुल मैं भी थोड़ी देर के लिए वहाँ पर जाऊँगी।
क्या ऐसी वजह रही कि अभी तक इतना डिले हो गया?
देखिए, इनको सरकार ने आश्वासन दिया, फिर रेसलरों की बात नहीं सुनी, फिर से धोखाधड़ी की। जिस तरीके से 2022 के पहले चुनाव थे, किसान आंदोलन को इन्होंने स्थगित करा दिया गया था कि हाँ हम बाद में एमएसपी लागू कर देंगे, इन तीन बिलों को रद्द करते हैं। उसी तरीके से रेसलरों को भी हटा दिया गया, लेकिन उनका सम्मान नहीं हो रहा है। जो देश के लिए मेडल लाते हैं उनका सम्मान नहीं होता, और एक मंत्री तुम्हारा है तो तुम उसके लिए कुछ बोलने के लिए तैयार नहीं, उसको जेल नहीं भेजते हो, उसके पद से उसको नहीं हटाते हो। तो ये दर्शाता है कि इनकी नज़रों में सत्ताधारी लोगों की ना ही तो खिलाड़ी का सम्मान है, ना ही देश के बॉर्डर पर, अ, दिल्ली में आकर के बेटियां सो रही जो मेडल लेकर के आई थी उनका सम्मान है, ना ही देश के सिस्टम में ये लोग कुछ करते हैं, ये सिर्फ तानाशाह चलाते हैं। तो ये दर्शाता है इन चीज़ों को, इन मुद्दों को उठाने के लिए देश का कितना मीडिया गया वहाँ जंतर मंतर पर, कितने मीडिया उन, उनकी चीज़ों को उठा रहा है, सारे मीडिया।
नहीं नहीं, सारे मीडिया आए हैं, सारे जो भी NATIONAL MEDIA है वहाँ मौजूद है, आपने देखा होगा तो जाइए देखिए।
अब, अब आप सारे मीडिया को उठ देख लेना कितने लोग क्या चलाते हैं और कितने क्या चलाते हैं। वीडियो को कवर करना, कहीं पत्रकारों को आना, ये मायने नहीं रखता। मायने रखता है कि वो जितना कवर करके लेकर के गए वो कितने फीसदी क्या चलाते हैं, ये मायने।
यानी आप मीडिया जो दिखाता है उसे आप सहमत नहीं हैं।
जी, मैं, अ, जो देश का हमारा मिनिस्ट्री मीडिया है, चंद लोगों को मैं बिल्कुल मानती हूँ कि जो वो दिखाते हैं वो बिल्कुल नहीं दिखाते, क्योंकि मैंने किसान आंदोलन में देखा, मैं घर पे बैठी हुई थी, मुझे पता भी नहीं था कि कहाँ का किसान आंदोलन कैसा, मैं तो टीवी पे ही देख रही थी। देश के किसान नहीं बैठे बॉर्डर पर, आतंकवादी बैठे हैं, खालिस्तानी पाकिस्तानी बैठे हैं, उसको देख करके मैं गई थी। मैंने कहा देश का अन्नदाता है भाई, देश का पेट भरता है, वो ऐसे कैसे कर सकता है? तो इस चीज़ से आप क्या कहोगे कि वो क्या दे-, देश के साथ इंसाफ कर रहा है मीडिया? बिल्कुल नहीं। आप निकाल करके देखिए पुराने पुराने चैनलों की, जो चौथा स्तंभ देश का मिनिस्ट्री मीडिया क्या बकवास पूछता है भारत, देखता है भारत, अरे तेरे जैसों पर थूकता है भारत, इस तरीके के लोग थे, हमने वो भी देखा। तो फिर हम कैसे कहें कि वो सौ फीसदी सही है?
मीडिया जो है गोदी मीडिया जिसे कहते हैं आप लोग, वो मेन मुद्दों से भटक गया है।
हाँ।
बिल्कुल बिल्कुल।
जो अतीक का एनकाउंटर हुआ या असद का जो मामला आया, उस पर तो बहुत कवरेज हुई, लेकिन पुलवामा पर जो जो पुलवामा के मामले सामने आए जिस पर सतपाल मलिक साहब ने बहुत बोला, उसको नहीं दिखा रहा है।
शहीद के नाम पर नहीं। कितने मीडिया ने छापा, पेपर में उनको स्पेस तक नहीं दिया जा रहा, क्योंकि सबको पता है अगर हम इस मुद्दे को अतीक वाले को उठाएंगे तो सतपाल मलिक जी वाला मुद्दा दब जाएगा। लेकिन मैं इत्तेफाक रखती हूँ उन जितने भी चैनल हमारे किसान आंदोलन में लगे रहे थे किसानों को समर्थन सपोर्ट करने में, मैं उन सभी से इत्तेफाक रखती हूँ, निवेदन भी करती हूँ कि चालीस जवान, देखिए अतीक हो गया, ठीक, वो पकड़े भी गए, वो जेल चले गए, सजा देना कोर्ट का कानून का काम है, ठीक, सब कुछ। लेकिन अब बात आती है हमारे शहीदों की। हमें कोई आतंकवादी, कोई मुलजिम, उसके साथ सरकार जो है, पुलिस जो, कोर्ट जो है, कुछ भी करे, कोई सजा दे, हमें कोई लेना देना नहीं उस बात से। हमें लेना देना है जो चालीस जवान हमारे शहीद हुए हैं, हमें उस बात से लेना देना है, हमें उस बात से लेना देना है कि उनको इंसाफ मिलना चाहिए।
किसका हाथ है शहीद कराने में, किसका हाथ है?
देखिए सतपाल मलिक जी जो बोल रहे हैं, मैं उनके एक एक शब्दों से बिल्कुल जो है इत्तेफाक रखती हूँ, क्योंकि वो एक आम व्यक्ति या गली का कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है। वो तीन बार के राज्यपाल रह चुके हैं, अगर कोई चार बार के, सॉरी, जब वो इतना बड़ा आपसे इल्ज़ाम लगा रहे हैं, आप कह रहे हो कि इल्ज़ाम लगा रहे हैं, वो कह रहे हैं कि मैं सत्य कह रहा हूँ, इनकी ही नज़रिए से हम देखें तो इल्ज़ाम लगा रहे हैं।
चार बार।
अगर वो तुम पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं तो तुम क्यों नहीं आकर के खंडन करते उनकी बात का? तुम क्यों नहीं मीडिया से देश की बात करते? क्यों नहीं?
अब तो सीबीआई का नोटिस मिल चुका है।
देखिए ये तो होना ही था, सतपाल जी ने पहले ही बोला था कि मेरे यहाँ भी सीबीआई का नोटिस आ सकता है, मुझे भी जेल में डाला जा सकता है, सब कुछ ये था, सब कुछ उन्होंने बोला था, ये कोई नया नहीं है। दूसरी बात, आप देश के प्रधानमंत्री हैं, आप क्यों नहीं बैठ करके सतपाल मलिक जी का खंडन करते अगर वो गलत हैं? क्योंकि ये खंडन कर ही नहीं सकते, ये उनको छेड़ ही नहीं सकते, प्लस देश का किसान उनके साथ है।
तो आप लोगों को चाहिए सिर्फ खंडन हो जाए, बात साफ, बात खत्म।
बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, खंडन से सिर्फ शब्दों से नहीं है। फिर सतपाल मलिक जी से भी बोला जाएगा कि आप जिस बेस पर लगा रहे हैं इल्जाम, आप उसको बताइए। जो व्यक्ति सरकार में है, आज भी मौजूदा वो सरकार में सत्ताधारी पार्टी में बैठे हुए और वो खुल करके बोल रहा है, ये बड़ी बात है। किसानों के दौरान भी
नहीं नहीं नहीं, देखिए पूनम जी, चौदह फरवरी 2019 को पुलवामा हमला हुआ, उसके बाद वो वहाँ पे जम्मू कश्मीर में राज्यपाल थे। अगर वहीं पे बोलते तो बात कुछ और होती, लेकिन जब राज्यपाल नहीं है, सारे पद छिन गए, तब बोल रहे हैं।
देखिए उन्होंने बोला, सुनिए, उन्होंने नहीं नहीं उन्होंने बोला था कि मैंने MODI प्रधानमंत्री जी से बात किया था और उन्होंने मुझे बोला था कि मैं आकर के देखता हूँ, उनका मुझे फिर चुप करा दिया गया, फिर चुप करा दिया गया।
चुप क्यों हुए? बड़ा सवाल यही है ना, क्यों चुप हुए?
यही यही उनकी गलत यही उनकी गलती है।
हाँ,
लेकिन जम्मू कश्मीर के बाद भी वो कहीं और के भी राज्यपाल रहे, केरल के शायद रहे हैं, के, मैं, के, बाद के रहे हैं वो, बाद की मैं मैं हाँ केरल के, जम्मू कश्मीर के बाद वो केरल के रहे हैं, फिर वो मेघालय के रहे हैं।
केरल, मेघालय, बिहार, पहले बिहार, जम्मू कश्मीर, केरल, मेघालय, सही हूँ? हाँ,
अगर बीमा घोटाला वाला सिस्टम था इनका, तो तुमने इनको फिर मेघालय का क्यों बनाया, केरल का क्यों बनाया राज्यपाल? आप इनको तभी जेल में भेजते। तो गलतियां जो है ऐसा नहीं है एक ही तरफ से है, ठीक। इन्होंने इन्होंने क्यों बनाया अगर वो आदमी गलत थे, अगर वो सही है
सत्यपाल मलिक का अचानक आ जाना क्या दर्शाता है? क्या वो अब कहीं ना कहीं सियासत में सक्रिय होना चाहते हैं?
नहीं, बिल्कुल।
आपका इलाका बुलंदशहर बागपत से क्या वो 24 में कुछ करना चाह रहे हैं, चुनाव लड़ेंगे, ऐसा कुछ है?
देखिए, नेता है, नेता का काम है चुनाव लड़ने का, अच्छी बात है, नेता को चुनाव लड़ना चाहिए, अच्छे लोगों को लड़ना चाहिए। बस मैं इतना जानती हूँ कि सतपाल मलिक जी ने किसानों का बहुत समर्थन किया था, क्योंकि मैं किसान जात से आती हूँ, उस परिवार से आती हूँ, उस देश में उगाए हुए अन्न को मैं उनके खाती हूँ। उन्होंने तब भी किसानों का सम्मान किया था और आज वो इतने बड़े मुद्दे को उठा रहे हैं। द वायर पे चला है भाई रवीश कुमार ऑफिशियल, और आज आप जैसे लोग भी उसी मुद्दे पर बात करने
The wire अच्छा है, आज तक अच्छा है,
देखिए, जो देश की बात करता वो अच्छा। आज तक ने कितने कितना क्या कुछ दिखाया, मैंने आज तक ऐसा चैनल गिरा हुआ नहीं देखा जितना कुछ दिखाया।
वही टीआरपी में नंबर वन है।
भाई टीआरपी से कोई मतलब नहीं होता, आप अपने पचास लोग अपनी भी टीम के बैठा दीजिए, आपके चैनल की टीआरपी बढ़ जाएगी, इसमें क्या है। मैंने देश में ऐसा चैनल आज तक गिरा हुआ नहीं देखा जो किसानों को गिरा रहा था। आपने देखा था किसान आंदोलन के दौरान, ठीक है। अब उसमें वो कितने चैनल थे वो मैं भी जानती हूँ, आप भी जानती है, समस्त भारत जानता है।
आपने अतीक का जिक्र किया, अतीक के साथ जो हुआ वो ठीक हुआ, जो एनकाउंटर हो रहे हैं वो ठीक है, बुलडोजर चल रहा है यूपी में ठीक है, रामराज यूपी में आ गया क्या?
देख देखिए बुलडोजर, देखिए इस देश में हर सनातन व्यक्ति के दिल में, भावनाओं में राम है।
रामराज आ गया क्या पूनम?
पहले तो मैं आपको ये क्लियर कर दूं।
ठीक है, हाँ।
दूसरी बात, बुलडोजर चलना सही या गलत, कोई भी मुख्यमंत्री या प्रधानमंत्री इस बात को तय नहीं करेगा कि बुलडोजर चलेगा। इसको तय करता है कोर्ट, जहां जज बिठाए जाते हैं, इसको तय वो करता है। अगर तुम्हारी नज़रों में, कुछ चंगू मंगुओं की नज़रों में बुलडोजर चलना सही है, तो क्यों नहीं टैनी मिश्रा के यहाँ बुलडोजर चला था? क्यों नहीं दिल्ली के अध्यक्ष थे, उन्होंने अवैध अधिग्रहण किया हुआ था, उनके यहाँ बुलडोजर चला? क्यों नहीं बलात्कारियों के घर पर बुलडोजर चला? बलात्कार का जो कानून है ये क्यों नहीं पास किया गया? क्योंकि इतने सारे जो इनके नेता हैं उन पर सभी में बलात्कार के मुकदमे चल रहे हैं, विधायक विधायक एमपी एमपी पे लिस्ट आप निकालोगे खूब बड़ी निकलेगी, इसलिए वो कानून भी पारित ये नहीं कर रहे हैं। तो बुलडोजर चलाना ये समस्या का समाधान नहीं है, नहीं ये किसी के हक में, ये सिर्फ
और माफिया को मिट्टी में मिला देना समाधान है।
देखिए कोई भी माफिया है, कोई भी माफिया है, आ, उसको आप कानूनी तरीके से मिट्टी में मिलाओ, कुछ भी करो। मैं माफिया का क्यों समर्थन करूं, वाई, चाहे वो कोई भी माफिया हो। चाहे
कई लोगों ने जश्न मनाया, कई लोगों ने मातम मनाया अतीक के, असद के मरने के बाद।
देखिए जो मातम मनाने वाले लोग हैं वो उनके प्रभाव वाले करीबी वो लोग हैं, ठीक, मातम मनाने वाले। और जो जश्न मनाने वाले लोग हैं वो दुनिया को ये दिखाने वाले लोग हैं कि देखो ये क्या हो गया है, मतलब वो वो जश्न उस पर नहीं मना रहे हैं, वो सिस्टम पे जश्न मना रहे हैं कि सिस्टम के सामने कैसा हुआ है और हम इस पे जश्न मना रहे हैं।
सिस्टम ठीक चल रहा है यूपी में, आप यूपी से आती हैं, देखती हैं, सब कुछ ठीक है ना?
देखिए अगर देखिए अगर सिस्टम ठीक चलता तो कल मैं थी जहांगीराबाद में, तीन साल की बेटी का बलात्कार नहीं होता। अगर अगर बलात्कार हो गया, उसकी माँ वीडियो देखी मैंने, गिड़गिड़ा रही थी, रिपोर्ट नहीं लिखी जा रही थी, ठीक। अगर सिस्टम ठीक चलता तो जो आ, किसानों को रौंदने वाला व्यक्ति था उसको उसको जो है बुलडोजर चलता, उसको घर उसकी संपत्ति सरकारी घोषित कर दी जाती। अगर सिस्टम ठीक चलता, सिस्टम चलने का मतलब है कोई भी मुख्यमंत्री सूबे के हो या देश के प्रधानमंत्री, वो एक धर्म जात के नहीं होते, वो पूरी जनता के।
क्या आप इससे खुश नहीं हैं पूनम की योगी जी बार बार इस बात पे जोर देते हैं कि जब से मैंने उत्तर प्रदेश की कमान संभाली है एक भी दंगा नहीं हुआ, इस बात पे वो गर्व करते हैं। क्या लगता है सही कह रहे हैं?
नहीं नहीं, आपने देखा नहीं अभी पीछे समय भी आ, कुछ लड़ाई झगड़ा हुआ था सामुदायिक उसमें ही सिस्टम में, तो कैसे कह सकते हैं कि नहीं हुआ है? हुआ था, ऐसे तो नहीं कह सकते हम नहीं हुआ। लेकिन अच्छी बात है अगर कोई सांप्रदायिक भावना ना भड़के तो हमारे लिए तो खुशी की बात है। शांति रहे, प्रदेश में शांति रहे, देश में शांति रहे, क्योंकि हम तो शांति चाहते हैं अपने देश में। लेकिन ऐसा पॉसिबल हो तब ना। अब हम पूरे देश की बात करें, प्रदेश की हम बात करें, प्रदेश में भी ऐसा हुआ है।
कहा जाता है आप लोग डूबते जहाज पे सफर कर रही हैं, क्या ऑफर आए बीजेपी का एक्सेप्ट करेंगी?
देखिए जी, बहुत सारे ऑफर मुझे आए, लेकिन बीजेपी से भी आए, समाजवादी से भी आए, सम्मान करती हूँ सभी का।
हाँ, कहाँ कहाँ से आए? ठीक,
आम आदमी पार्टी है, वो भी मेरा बहुत बेचारों ने रिस्पेक्ट किया। आरएलडी जब चौधरी साहब जिंदा थे तब से उन्होंने मेरे को बड़ा सम्मान के साथ में, नहीं अभी अभी मैं उनके साथ थी जब किसान आंदोलन एक मंच था बामडोली में, मैं उनके मंच पे साथ थी, तो उन्होंने मेरे को ऑफर किया।
तब तो आप बहुत छोटी रही होंगी।
मैं सबका सम्मान करती हूँ, चाहे वो राष्ट्रीय अध्यक्ष कांग्रेस के हों, चाहे वो राष्ट्रीय अध्यक्ष बीजेपी के हों, समाजवादी के हों, आम आदमी के हों, बसपा के हों, कोई भी हो।
तो इतने ऑफर ठुकरा के कांग्रेस में क्यों?
मैं क्योंकि मैंने सबका देखिए, मैंने करियर से मतलब नहीं होता।
करियर है इसमें। हाँ,
हम जैसे लोग, हम आंदोलन के प्रोडक्ट हैं भाई, हमें करियर से मतलब नहीं होता। हमें मतलब होता है कि हम देश में लोकतंत्र की आवाज़ को बुलंद करें, हम गलत के लिए आवाज़ उठाएं। जितने भी आंदोलन के प्रोडक्ट होते हैं ना, वो ऐसे ही होते हैं, चंद लोग बिक जाते हैं, चंद लोग बिक जाते हैं।
देखिए पूनम जी, ये कहने की बात होती है कि हम कहने की बात होती है हम आंदोलन से हैं या आंदोलन के लोग हैं, लेकिन अगर टिकट ना मिले, विधानसभा का चुनाव हो, निकाय चुनाव हो, लोकसभा का चुनाव हो, तो नेता पार्टी छोड़ देता है।
हाँ तो अगर आंदोलन, सुनिए, अगर आंदोलन के लोग टिकट पर चुनाव नहीं लड़ेंगे तो कौन लड़ेगा?
कर्नाटक में हो रहा है ऐसे,
मतलब आंदोलन के लोग सिर्फ डंडे खाने के लिए और मुकदमे लेकर जेल जाने के लिए? आप नहीं चाहते कि वो एमपी एमएलए बने? जब वो आपकी आवाज बुलंद करने के लिए आंदोलन कर सकते हैं, जेल जा सकते हैं, तो उनको ही बनना चाहिए एमपी एमएलए बनना चाहिए।
कांग्रेस में सुनवाई हो रही है सबकी, कार्यकर्ताओं से मिल पाते हैं, कार्यकर्ता RAHULGANDHI से मिल पाते हैं, आप मिलती हैं?
अभी तो आपने देखा, हाँ मैं मिली हूँ, अभी मैं मिली हूँ, मैं प्रियंका गांधी जी से भी मिलती हूँ, RAHULGANDHI जी से भी मिलती हूँ, और सभी लोग मिलते हैं, आप देखते भी हैं जितने हमारे नेता जमीन पे। फिर से एक यात्रा का शुभारंभ शायद होने वाला है, फिर से जमीन पे होंगे हमारे नेता।
बीजेपी ने आपकी यात्रा को फ्लॉप बता दिया।
देखिए, जब कोई घबराहट हद से ज्यादा बढ़ जाती है, अगर भारतीय जनता पार्टी के लोग RAHULGANDHI का नाम जपना बंद कर देंगे जिस दिन, तो इनकी राजनीति खत्म हो जाएगी। इनकी राजनीति ही गांधी से चलती है, चाहे वो उस दौर के गांधी हो, चाहे वो मेरे दौर के RAHULGANDHI हो।
लेकिन देखिए, बात वही इंसान करता है जिसपे वो सफल हो जाए। अब ये कर रहे हैं, उनको सफलता मिल रही है।
हाँ? देखिए लोग देखिए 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 हमारे देश में अब से पहले भी सरकार थी, कांग्रेस की सरकार काफ़ी समय रही है, तो समय के हिसाब से लोग बदलाव चाहते हैं।
सत्रह में आए बाबा, बाईस में आए बाबा, सत्ताईस की तैयारी है।
हमने भी बदलाव बदलाव के चिल्ला चिल्ला करके वो पुलवामा पुलवामा और दो करोड़ रोजगार के चक्कर में हमने भी 2019 में वोट दिया था MODI जी को।
आपने बीजेपी को वोट दिया था, कैमरे पे कबूल कर रही हैं।
हाँ मैंने जी 2019 में, हाँ जी मैं कैमरे पर कबूल करती हूँ, पहले भी कर चुकी पचास बार।
हाँ,
2019 में वोट दिया था पुलवामा पे जो इन्होंने वोट लूटे थे और दो करोड़ रोजगार मिलेंगे मिलेंगे, उस पे मैंने वोट दिया था, ऐसा नहीं है नहीं दिया। और इसी हैसियत से देश के प्रधानमंत्री मेरी वोट से भी बने हुए हैं, इसी हैसियत से उनसे सवाल करती हूँ। और आज जब मैंने देखा सारा सिस्टम ही खोखला है, मैं जब किसी पार्टी उर्टी में नहीं थी, अपने घर परिवार से मतलब अपने करने खाने से हुई, और आज जब देखा किसान आंदोलन, युवाओं का आंदोलन, सिस्टम पूरा सब जमा डमाडोल झोल कर दिया, तो इसलिए कहीं ना कहीं हमें प्लेटफॉर्म पे आना पड़ा और आना भी चाहिए, क्योंकि देश के अन्नदाता की औलाद सिर्फ आंदोलन करने के लिए, मुकदमे लेके लिए, जेल जाने के लिए नहीं है, वो एमपी एमएलए बनने के लिए।
आपके ऊपर कितना मुकदमा है?
अब तो खत्म हो गया है।
खत्म हो गया।
हाँ अब तो खत्म हो गया।
अच्छा बताइए, क्या कोई चेहरा है MODI जी के सामने? आप लोगों के पास कोई चेहरा है? कहा जा रहा है MODI के सामने दूर दूर तक कोई चेहरा नहीं है।
क्यों नहीं है? क्यों नहीं है? हमारे नेता RAHULGANDHI, प्रियंका गांधी, खड़गे जी और इतने सारे और भी बड़े बड़े नाम हैं, और ये तुम्हारे कितने सारे हमारे नेता हैं, ये चेहरे ना हैं, ये ये चेहरे हैं ना कांग्रेस के। और हमारी जो है जो त्याग की, इनमें से एक भी व्यक्ति का नाम ही बता दो काबिल ना है, बताओ चलो एक का भी नाम।
चेहरे हो लेकिन काबिल भी हो, काबिल भी हो।
क्या RAHULGANDHI काबिल नहीं है?
अब देखिए मीडिया क्या RAHULGANDHI को क्या बोलती है, मीडिया RAHULGANDHI को क्या बोलती है?
क्या प्रियंका गांधी काबिल नहीं है? मीडिया मीडिया का देश को नाश करने में चंद लोगों का बहुत योगदान रहा, उनको एक अवार्ड मिलता हो पद्मश्री तो दे देना, ठीक है, सबका योगदान है, ऐसा नहीं है योगदान किसका है किसका नहीं।
विपक्ष कितना एकजुट है?
विपक्ष तो ज्यादातर एकजुट ही रहना चाहिए, और बाकी जितना है वो मीडिया से छुपा हुआ नहीं है, सबको पता है।
तो क्या MODI जी एक अकेले सब पे भारी हैं?
ऐसे कैसे हो जाएगा? कितना वजन हो रहा है MODI जी का, कितना हो रहा है?
वजन से मतलब है उनका व्यक्तित्व।
अच्छा ओ व्यक्तित्व, देखिए अगर ऐसा होता तो वो RAHULGANDHI से इतने घबराते नहीं, घबराते नहीं वो जितना घबराए।
घबराते हैं। चौबीस में कौन?
सबको पता है मेरे नेता RAHULGANDHI पीएम बनने वाले हैं, और इसीलिए और इसीलिए उन्होंने उनकी सदस्यता को रद्द कर दिया है।
दो सौ बहत्तर चाहिए, दो सौ बहत्तर चाहिए सांसद, पचास हैं आपके पास अभी।
ऐसा भी ऐस, कोई बात नहीं, हम पचास को बढ़ाएंगे, बढ़ोतरी करेंगे, सरकार बना रहे हैं ना हर जगह।
बना रहे हैं, विश्वास है।
बिल्कुल।
चलिए शुक्रिया। तो ये थी धाकड़ गर्ल के नाम से मशहूर POONAM PANDIT। आपकी क्या राय है POONAM PANDIT जी की बातों से कितना सहमत है आप? कमेंट कीजिएगा जरूर। शुक्रिया।
NATIONAL DASTAK की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो NATIONAL DASTAK को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। NATIONAL DASTAK को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।